भाई सब कोई सो जाता है लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट कभी सोता नहीं, रात में भी जगा रहता है। आधी रात हो चुकी है इधर इंडिया में और आधी रात में मुझे यह खबर मिल रही है कि Gary Kirsten जो है पाकिस्तान क्रिकेट को बाय बाय बोलने वाला है। अच्छा, पाकिस्तान क्रिकेट भी गजब का है भाई, हर एक सीरीज के बाद कोई ना कोई कोच बदल ही जाता है, मैनेजमेंट का कोई ना कोई बंदा निकल ही जाता है, नया खिलाड़ी आ ही जाता है, आ, कुछ भी हो सकता है, कहने का ये मतलब है। अभी पॉपकॉर्न लेके आप लोग बैठ जाओ क्योंकि 4 नवंबर से वैसे ओडीआई सीरीज शुरू होने वाली है। 29 अक्टूबर को पाकिस्तान की टीम ऑस्ट्रेलिया जाएगी। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ, टीम का ऐलान हुआ, नए कप्तान का ऐलान हुआ है आज ही, और आज ही यह खबर मिल रही है कि Gary Kirsten अब पाकिस्तान क्रिकेट को छोड़ेगा क्योंकि उनकी और पीसीबी के बीच में हो गई है तनातनी और दोनों एक दूसरे को खरी खोटी सुनाई हुई है। और लगभग में यह माना जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया और पाकिस्तान के बाद हो सकता है इस सीरीज के बाद जो है Gary Kirsten पाकिस्तान क्रिकेट को बाय बाय बोल दे। व्हाइट बॉल कोच बनाया गया था Gary Kirsten को, और जब कोच बनाया गया था तो तभी पाकिस्तान क्रिकेट में खुशी का माहौल था कि एक गोरा कोच आया है जो already world cup winning team का कोच रह चुका है। 2011 में Gary Kirsten भारतीय टीम का कोच था, ठीक है। बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा इज्जत इन्होंने कमाई हुई है, कामयाबी हासिल की है Gary Kirsten as a coach के तौर पे। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इसी सोच के साथ Gary Kirsten को लाया था कि हो सकता है कि ये पाकिस्तान टीम की तस्वीर और तकदीर बदल दे। मुसलसल लगातार खराब, मतलब मुसलसल खराब प्रदर्शन तो कर ही रहे हो ना आप पाकिस्तान की टीम, चाहे वो किसी भी फॉर्मेट में हो। लंबे समय के बाद टेस्ट सीरीज में जीत मिली है पाकिस्तान क्रिकेट को, तो ऐसे में उम्मीद तो सबको यही थी। अब Aqib Javed जो है वो चीफ Selector बने हैं और जब से बने हैं भाई उन्होंने दादागिरी दिखानी शुरू हो गई। अच्छा, पाकिस्तान क्रिकेट में मजेदार ये चीज होता है कि अगर कोई कप्तान, कोच या फिर आ, कोई खिलाड़ी मैच जितवा देता है या कोई सीरीज सिंगल हैंडेडली मान लो जितवा दिया, उनको तुरंत सिर पे उठा लेते हैं, और अगर हार गए तो फिर उसके बाद उसी तरीके से नीचे भी उतारते हैं, और नीचे उतारते बड़े गंदे तरीके से। एक एग्जाम्पल नहीं है, ढेरों एग्जाम्पल है भाई, हर रोज तो एग्जाम्पल ही आता रहता है, तो एग्जाम्पल मैं क्या दूं आप लोगों को। तो अब क्या है कि Gary Kirsten और Aqib Javed के बीच में Aqib Javed ने अपना उन्होंने रेलना शुरू कर दिया है। Gary Kirsten जो है वो इंटरफेयर कर रहा था पीसीबी कॉन्ट्रैक्ट में। उनका यह कहना था कि इन इन खिलाड़ियों को इन इन कैटेगरी में होना चाहिए, और जब बनाया जा रहा था कॉन्ट्रैक्ट लिस्ट तो उसके लिए Gary Kirsten से संपर्क नहीं किया गया, उन्हें कॉन्टैक्ट नहीं किया गया। अच्छा, Gary Kirsten के कॉन्ट्रैक्ट में यह लिखा था कि आपको 11 महीने तक पाकिस्तान में रहना है, एक महीने की छुट्टी आपको मिलेगी फैमिली के साथ वक्त बिताने के लिए, एज ए कोच के तौर पे आपको यह करना पड़ेगा, और हर सीरीज से पहले आपको पाकिस्तान की टीम में मौजूद रहना पड़ेगा। बट बट Gary Kirsten रिमोटली काम कर रहे थे, एक तरीके से कह सकते हैं कि ऑनलाइन वो काम कर रहे थे। अभी हफ्ते भर पहले इनको आना चाहिए था पाकिस्तान, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया टीम ऑस्ट्रेलिया जाना है इनको, लेकिन अभी तक Gary Kirsten नहीं पहुंचे हैं पाकिस्तान। खबर तो यही है। आज जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ तो कौन-कौन मौजूद थे? मोहसिन नकवी, मोहम्मद रिजवान, सलमान अली आगा और कौन, आकिब जावेद, चीफ Selector आपके वहां पे मौजूद थे। सलीके से व्हाइट बॉल सीरीज हो रही है तो यहां पे Gary Kirsten को मौजूद होना था, लेकिन Gary Kirsten मौजूद नहीं थे। तो अब माना यह जा रहा है कि आकिब जावेद चीफ Selector का भी पोस्ट हासिल करेंगे, वो सॉरी चीफ Selector तो है ही, हेड कोच भी बनेंगे और हेड कोच बनने के बाद चीफ Selector दोनों का वो पद संभालेंगे, पोजीशन संभालेंगे और Gary Kirsten का हो जाएगा bye bye, tata tata bye bye. और Gary Kirsten जब कोच बनाना तो मैं यही सोच रहा था भाई इनको क्या जरूरत आन पड़ी है भाई, आईपीएल में आप ऑलरेडी गुजरात फ्रेंचाइजी के साथ थे ही, इतने पैसे आईपीएल में आपको मिल ही रहे थे, तो आपको किसने दिमाग दिया कि आप जाके पाकिस्तान टीम की आप कोचिंग करो। वहां ऑलरेडी इतने ज्यादा लफड़े चलते रहते हैं, कोई गोरा कोच आता है तो भाई उनको हटाने का पहले दिन से ही प्रावधान जो है वो शुरू होने लगता है, प्रोसेस शुरू हो जाता है। तो ऐसे में Gary Kirsten इस सफोकेशन वाले माहौल में नहीं रह पाएगा। और ये बात आप बुरा माने या अच्छा माने जैसा भी, पाकिस्तान में प्रोफेशनल लोग नहीं हैं। जो प्रोफेशनल होते हैं ना वो बहुत ज्यादा अपने आप को एक पोजीशन पे बना के रखते हैं। वहां पे सारे के सारे प्लेयर, कोच और जितने भी एक्स क्रिकेटर है बहुत ज्यादा अनप्रोफेशनल है, बात करने की तमीज तक नहीं है, कहां कौन सी बात कैसे कही जाती है, ये सलीका आ जाए तो हर बात सुनी जाती है, कहावत है, सॉरी सॉरी शेर है, ठीक है, और ये चीज नहीं है, सलीका है ही नहीं। तो अब जो ये Gary Kirsten वाला मामला हुआ है, ये मामला बुरी तरीके से फंस चुका है और पीसीबी के साथ उनकी लड़ाई हुई है। लड़ाई ये वाली लड़ाई नहीं, तू तू मैं मैं एक तरीके से हुआ है। अब देखिए Gary Kirsten कब तक रहेंगे ये नहीं पता, लेकिन हमें पूरा भरोसा है ऑस्ट्रेलिया वाली सीरीज के बाद इनका टाटा बाय बाय हो जाना है। उसके बाद शायद आकिब जावेद पोस्ट अपना संभाले, हेड कोच का भी और चीफ Selector का भी। धन्यवाद।